हेलो फ्रेंड्स, कैसे हो आप सभी? उम्मीद करती हूँ आप सभी बहुत अच्छे होंगे। और फ्रेंड्स देखिए, अभी यहाँ पर ना सुबह का टाइम हो रहा है। मेरे दोनों बच्चे आदित्य और आशी स्कूल चले गए हैं और अभी साढ़े सात बजे का टाइम हो रहा होगा। हाँ, और मैं सबसे पहले अभी ना कुछ काम नहीं की थी, मेरा तो नाश्ता वगैरह बन ही गया है। तो मैंने सोचा कि सबसे पहले आ, कपड़े थे मेरे, मैंने ना कल परसों कपड़े नहीं धोए हैं तो वैसे जमा हो गए हैं कपड़े। तो फिर अभी यहाँ पर मैं सारे कपड़ों को छाँट रही हूँ और कि कौन से कपड़े मशीन में डालने हैं और कौन से कपड़े मुझे हाथ से धोने हैं, क्योंकि कुछ कुछ कपड़े जो बहुत ज़्यादा गंदे कर देते हैं, जो बच्चों के कपड़े होते हैं खासकर, वो खेलते हैं तो फिर बहुत ज़्यादा गंदे हो जाते हैं, तो मशीन में ज़्यादा गंदे कपड़े तो नहीं वॉश होता है, क्योंकि जैसे कि कॉलर है और जैसे पैंट है तो उसके घुटनों के पास, तो ऐसे कुछ कुछ जो कपड़े मुझे लगता है कि मैं ये हाथ से धोऊंगी। और अयांश के कपड़े उसको तो शुरू से मैं हाथ से ही धोती हूँ, क्योंकि वो कुछ ज़्यादा ही उसके कहीं कहीं गंदे होते हैं। और मशीन में मैंने देखा है जो बहुत हल्के गंदे कपड़े होते हैं, जैसे बेडशीट हो गया, वो सेम गंदा रहता है, कहीं पे ज़्यादा कहीं पे कम नहीं होता है। तो इस बार मेरे ज़्यादा ही हाथ से धोने वाले कपड़े रह गए, तो आधा कपड़ा मैंने मशीन में डाल दिया, आधा कपड़ा मैं ऐसे पानी में भिगो के छोड़ दूँगी, कुछ देर बाद मैं अभी धोऊँगी, आधा एक घंटा बाद। उससे पहले मैं कुछ दूसरे काम को कर लूँगी। यहाँ पर देखिए हल्की हल्की धूप निकल रही थी और बहुत तेज़ ठंडी हवा चल रही थी। और वैसे तो हमारे यहाँ पे दिन में बिल्कुल भी गर्मी नहीं लगती, लेकिन सिर्फ सुबह लगती है, रात में भी नहीं लगती है। मतलब रात में ऐसा हो गया है कि मतलब हम लोग कभी कभी पंखा भी चालू कर लेते हैं, जैसे कंबल हम लोग ओढ़ते हैं ना तो फिर गर्मी लगने लगती है। तो बैलेंस करने के लिए अभी विन ऐसा मौसम है कि विंटर भी नहीं है और समर भी नहीं है, मतलब कि ऐसा ही है मौसम। तो गर्मी लगती है तो हम लोग फ़ैन चालू कर लेते हैं थोड़े टाइम के लिए। यहाँ पर देखिए मैंने टाइम सेट कर दिया है और बस अभी ये कपड़े धुल जाएंगे जब तक मैं और बाकी कपड़े आऊँगी, उसके बाद बाल्टी में जो कपड़े हैं वो भी मैं धो दूँगी। यहाँ पर देखिए फ्रेंड्स, मैं काफ़ी दिनों से सोच रही थी कि जो विंटर के कपड़े हैं मेरे, जैसे कि तीन स्वेटर है, चार स्वेटर है, दो स्वेटर है, तो ये सब के ना अभी यूज हो नहीं रहे, बहुत दिनों से यूज नहीं हो रहे हैं, क्योंकि दिन में तो हम लोग स्वेटर पहनते नहीं। तो मैंने सोचा कि अभी सारा स्वेटर वगैरह रख देती हूँ और जैसे बच्चों के जो इनर हो गया वो मैं रहने देती हूँ और उसके ऊपर एक रेगुलर यूज वाला कपड़ा ये लोग पहनेंगे, तो अभी उतनी ही ठंड है, सिर्फ सुबह लगती है।
तो फिर वो सब मैं सोच रही हूँ कि जो जो आ, कपड़े अभी मुझे दिख रहे हैं वो सब मैं फ़ोल्ड करके रखते जा रही हूँ। और थोड़ा सा यहाँ पे जहाँ मैं कपड़े रखती हूँ वहाँ मैसी भी हो गया था तो फिर होता है ना कि दो तीन दिन में हम कपड़े निकालते जाते हैं निकालते जाते हैं तो थोड़ा बहुत बिगड़ जाता है। इसी वजह से मैं ये सारे कपड़े ठीक कर रही थी लेकिन मैं इस इरादे से नहीं आई थी कि मुझे विंटर के कपड़े रखने हैं। लेकिन मैं देख रही थी कि बहुत सारे विंटर कपड़े ना इकट्ठे हो गए और बहुत भीड़ हो गया है मतलब बहुत ज़्यादा वहाँ पे भर गया है। तो अभी सही टाइम था तो मैंने सोचा कि अयान सोया हुआ है, अभी वो उठेगा तो फिर मैं उसके पीछे थोड़ा लग जाती हूँ आधा घंटा, जैसे कि अभी वो बड़ा हो गया है तो थोड़ा बहुत उसको मैं आ, ऐसे ही ब्रश वगैरह करवाती हूँ, खाना खिलाती हूँ, उसके साथ रहती हूँ तो फिर वो करने नहीं देगा ये एक्स्ट्रा जो काम होते हैं। तो फिर मैंने सोचा कि पहले मैं यही काम कर लेती हूँ जब तक वो सोया है। यहाँ पर देखिए फ्रेंड्स, मैंने बहुत सारे गर्म कपड़े जो है ना वो साइड में रख दिए हैं और जो मेरे रेगुलर यूज़ के कपड़े वो मैंने रख दिया है। और यहाँ पे अयांश का कपड़ा सब मैं ठीक कर देती हूँ और बच्चों वाले रूम में भी अभी मैं जाऊँगी, वहाँ पे मोटे मोटे जो जैकेट है सब निकले हुए हैं और सारा हैंगर वगैरह भरा हुआ है गर्म कपड़ों से। और भारी कपड़े होते हैं ना, गर्म कपड़े मोटे मोटे होते हैं तो वो पता है बहुत सारा जगह भी ले लेते हैं। और मैं इसी तरह अपने रूम के इसी तरह मतलब अलमारी वगैरह में रखती हूँ अपने सारे कपड़े ऐसे ठीक से और जितने कपड़े मुझे निकालने थे वो सब मैंने निकाल दिया है और अभी जितने कपड़े निकल रहे हैं वो निकाल दूँगी। बाकी जो मोटे मोटे कंबल वगैरह है वो डायरेक्ट मैं धोकर ही रखूँगी जब बिल्कुल भी इसके यूज़ नहीं होंगे, क्योंकि मेरा मोटा वाला जो कंबल है वो मेरे मशीन में नहीं धुलता है, क्योंकि मेरी जो मशीन है वो आप लोग एक बार कमेंट भी कर रहे थे कि कितने केजी का है। मेरा सिक्स पॉइंट टू के जी का है तो बड़ा वाला कंबल नहीं आता है, लेकिन मेरा एक छोटा जो पतला कंबल है वो उसमें आ जाता है। और ये जो बड़ा वाला कंबल है ना वो मैं और आदित्य के पापा हम लोग मिल के धोते हैं, तो इसको जब रखना रहेगा उसे मैं उसी टाइम हम दोनों मिल के धोकर रख देंगे। और मैं बहुत दिनों से सोच रही थी कि जो अभी ये जो ब्लू वाला कंबल आप देख रहे हो ना, जो अभी अयान सोया हुआ है, तो वो वाला कंबल के लिए मैं कवर लूँ, पर इस साल भी, ये साल भी गुजर गया और मैं इस साल भी कवर नहीं ले पाई। और यहाँ पर देखिए फ्रेंड्स, ये बच्चों के जो चार जैकेट है मोटे मोटे वो मैंने निकाल दिए और जो पतला वाला स्वेटर रहता है एक एक मैंने रख दिया है कि सुबह अगर जैसे वो लोग उठते हैं ना तो थोड़ा बहुत ठंड लगता है तो फिर पहन लेंगे। और ठंड तो इतने टाइम तक चली ही जाती है, लेकिन इस बार क्या है ना कि बारिश हो रही है, मौसम ऐसे ही हो रहा है तो इसी वजह से सुबह सुबह थोड़ी ठंड लगती है, लेकिन नौ दस बजे के बाद नहीं लगती है ठंड हमारे इधर। और यहाँ पर देखिए फ्रेंड्स, मैंने एक बड़ा सा प्लास्टिक लाया है, ये पॉलीथीन टाइप का है। इस, ये सारे गर्म कपड़े ना मेरे अलमारी में मैं नहीं रखती क्योंकि मेरे अलमारी में जगह ही नहीं है। और ये अब अगले साल ही काम आएँगे, तो इसी वजह से इस, ये ना मेरे, मैं रखती हूँ अपने बेड के बॉक्स में। तो ये देखिए फ्रेंड्स, मैं सब रख रही हूँ धीरे धीरे और भी कपड़े जैसे जैसे निकलते जाएँगे, ये सारे वॉश किए हुए थे तो मैंने कहा कि जैसे जैसे वॉश होते जा रहे हैं वैसे वैसे धीरे धीरे मैं रखती जाऊँगी। यहाँ पर देखिए फ्रेंड्स, आँगन में ना मेरी धूप नहीं आती है, मतलब सुबह बिल्कुल सुबह जब उगता है ना सूरज, उस टाइम हल्का फुल्का आता है, उसके बाद नहीं आता है धूप। यहाँ पर देखिए अभी मैं ना ये फ़िल्टर का जो ऊपर वाला पार्ट रहता है, मतलब दो इस टाइप के रहते हैं, मेरा स्टील का फ़िल्टर है तो इसमें इस तरह के पत्थर लगे होते हैं तीन, तो ये तीन पत्थर लगे हैं, इनको मुझे साफ़ करना है। और किचन में क्या होता है कि रोज़ मैं इसमें पानी भरती हूँ तो ऊपर वाला जो सेक्शन है जो मैं वॉश कर रही हूँ ना, उसमें बहुत ज़्यादा मतलब कि दो तीन दिनों में ऐसे गंदा सा जम जाता है। पानी तो मैं डेली ही उसको फेंकती हूँ, लेकिन फिर भी पानी जो है ना उसमें से निकला है, निकलता है कुछ कुछ, तो ब्लैक ब्लैक सा हो जाता है पत्थर में। तो मैंने एक मोटा सा कपड़ा लिया है और उस पत्थर को रगड़ती हूँ तो वो साफ़ हो जाता है। और कुछ कुछ दिनों के बाद में हमेशा ये मेरा रेगुलर का रूटीन है, क्योंकि जो पानी हम लोग पीते हैं तो साफ़ सफाई का अच्छे से ख्याल रखना चाहिए, क्योंकि छोटे छोटे बच्चे हैं। और फ्रेंड्स बहुत मतलब कि आप सोच रहे हैं कि मैंने ये फ़िल्टर वगैरह क्यों यूज करती हूँ, तो फ्रेंड्स ये बहुत अच्छा है। ये स्टील का फ़िल्टर है मेरा, आज से नहीं बहुत साल हो गए हैं, तीन चार साल हो गया है और वन टाइम इन्वेस्टमेंट है। पानी इसे मीठा नहीं करता है, लेकिन ना ये पानी साफ़ हो जाता है। और मेरे लिए मतलब मैं, मुझे बहुत अच्छा लगता है, क्योंकि मैं जब ऊपर वाला पानी देखती हूँ और इससे जो नीचे वाला सेम इसी तरह का है, पंद्रह लीटर का है ये, तो नीचे बिल्कुल क्लीन पानी रहता है, बिल्कुल क्लीन, और ऊपर थोड़ा गंदा रहता है और गंदगी जम भी जाती है ऊपर। और जब मेरा इसी से ही काम निकल जा रहा है तो मुझे ठीक नहीं लगता है कि मैं महंगे प्रोडक्ट पर अपने पैसे invest करूँ। जब मुझे ज़रूरत लगेगा तो मैं करूँगी, लेकिन फ़िलहाल तो मेरा इसी से काम चल रहा है और हम लोग का सबका आदत भी हो गया है और इससे में हमारी तबीयत वगैरह बिल्कुल भी ख़राब नहीं होती है इस फ़िल्टर का पानी पीने से। हाँ, लेकिन इसमें ये है कि ये जो तीन पत्थर है ना, ये हमें चेंज करवाना पड़ता है, तो हम वो लोग कितने बार मैं इसे चेंज कर चुकी।
तो ये देखिए फ्रेंड्स, अभी मैं नहा के छत के ऊपर आ गई हूँ और आज मेरे छत पे ना देखिए बहुत सारे कपड़े हो गए। अभी मैं नहा के आई तो भी कपड़े और निकल गए थे, तो फिर मैंने देखिए सारे कपड़े धो के और डाल दिए छत के ऊपर, सूख जाएंगे आराम से। कुछ कुछ कपड़े गिर भी गए हैं जो हल्के हैं, जो मैंने पहले सूखने के लिए दिए थे वो सूख चुके थे। और अभी मैंने कुछ भी नहीं किया, बस नहा के मैंने सोचा कि कपड़े अगर बाथरूम में छोड़ दी ना तो फिर वहीं रह जाते हैं, मैं भूल जाती हूँ, फिर दूसरे काम में मैं लग जाती हूँ। तभी मैं जा रही हूँ नीचे।
यहाँ पर देखिए फ्रेंड्स, मैं आई थी ऊपर तो मेरे साथ साथ अयांश भी आया था ऊपर, वो टीवी देख रहा था। अब मैं इसको पहले सुलाऊंगी, फिर मैं कुछ खाना पीना बनाऊंगी, क्योंकि ये ना तंग कर रहा है, खेल खेल के ये बहुत परेशान हो गया है। तो फिर उसके बाद यहाँ पर देखिए मैं बना रही थी सब्ज़ी। यहाँ पर ये मटर है, बंद गोभी है और एक फूल गोभी भी था और आलू भी था। ये मतलब ये लास्ट में जो बची खुची सब्ज़ी रहती है ना, मैंने सब मिक्स करके बना दिया सूखी सब्ज़ी। और इसके साथ मैं पराठे मैं खुद खा रही हूँ और यहाँ पर मैं आप सभी के साथ शेयर कर रही हूँ कि ये देखिए फ्रेंड्स, मैं आई थी दुकान, घर के नज़दीकी में एक है चप्पल की दुकान, वहाँ पे सैंडल वगैरह मिल मिल रहे थे तो फिर मैं गई, मुझे एक लेना भी था। तो ये ना मैं देख रही थी पहन कर कि मेरे ऊपर, मेरे पैरों में कौन सी अच्छी लग रही है, पर मैं, मुझे ना ये ब्लैक वाली बहुत अच्छी लग रही थी, पर ना मेरे साइज़ की नहीं थी वो। मेरे पैरों में आठ नंबर का आता है और ये ब्लैक वाली नहीं आ रही थी और ग्रे कलर की वो भी नहीं आ रही थी। तो ये जो है ना पीच कलर का, वो आठ नंबर का था तो वो मेरे पैरों में आ रही थी और इनमें से कोई भी साइज़ का मेरा आ ही नहीं रहा था। मेरा पैर ना बहुत बड़ा है और इसी वजह से ना मुझे बहुत बड़ी साइज़ की चप्पल लेनी पड़ती है या फिर सैंडल। फिर ये मुझे ये वाली ब्लैक वाली अच्छी लग रही थी तो मेरे साइज़ की ये भी नहीं थी। मैं ना ऐसे सोच रही थी कुछ हल्का लूँ, जैसे कि मुझे कंफर्ट भी लगे चलने में दिक्कत ना हो, और जैसे कि मैं आसपास कहीं जाती हूँ मार्केट वगैरह तो इस वजह से चप्पल भी ले रही थी और थोड़ा सा मुझे ठीक भी लगे सैंडल टाइप का। इसी वजह से मैं यहाँ पे आकर और पहन के देख रही थी, क्योंकि मेरे पैरों में ना बहुत सारी सैंडल चप्पल अच्छी नहीं लगती है, तो मुझे ना बहुत सोच समझ के ख़रीदारी करनी पड़ती है।